हेलो गाइज़, इसमें डाल दिया नमक पानी में, आलू और ये डाल दिए मैंने रात के भीगे हुए चने। इसको हम स्लो गैस पर steam में पकाएँगे। ऐसा करने से हमारा समय तो बचेगा ही, गैस की भी बचत होगी और पैसे की भी, और स्वास्थ्य भी हमारा अच्छा रहेगा। चनों को पानी से अलग नहीं करना पड़ेगा। और इसी के साथ हम रख देंगे दो अंडे, अगर हमें अंडों की भी ज़रूरत है तो। और इसी से हम हैवी नाश्ता बना के तैयार करके खा सकते हैं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।